जय Siya Ram guys, welcome back to my YouTube channel with a new video. आज सुबह उठी थी मैं कुछ सात बजे के राउंड, क्योंकि मैं बारह बजे के आसपास सोई थी, तो मैंने साढ़े नौ से किया था पढ़ना शुरू। साढ़े नौ तक मैं नहा के रेडी होकर आराम से बैठ गई थी। सबसे मैंने सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया था अलजेब्रा एंड नंबर सिस्टम की एक मैराथन आई हुई थी हर्षल सर की यूट्यूब पे, पाँच घंटे की थी वो। सबसे पहले मैंने वो करी हाफ, दो घंटे चालीस मिनट कुछ ढाई घंटे तक की इतनी हो गई थी, हाफ कंप्लीट कर ली थी मैंने उसमें। उस टाइम तक पंद्रह कुछ क्वेश्चन आए थे जिनमें डी आई थी नंबर सिस्टम और अलजेब्रा की, और कुछ छोटे मोटे क्वेश्चंस भी थे, वो वहाँ तक मेरे हो गए। उसके बाद फिर मैंने कर लिया लंच, और लंच करने के बाद मैंने थोड़ी देर किया रेस्ट। फिर मैंने सीधा मेंस का एक मॉक अटैम्प्ट किया, क्योंकि दोपहर में ज़्यादातर सभी सो रहे होते हैं, उस टाइम शांति होती है, तो मैंने मॉक ही अटैम्प्ट कर लिया। इसमें मेरे आए 82.31, reasoning में 28.75 थे। reasoning में कुछ क्वेश्चन मेरे से पजल के गलत हो गए थे और एक आता क्रिटिकल reasoning का। और कंप्यूटर में सेवन पॉइंट समथिंग, जी में भी सेवन पॉइंट समथिंग, हिंदी में मेरे 27 आए थे, अटैम्प्ट मैंने 37 किए थे, आठ क्वेश्चन मेरे गलत हुए थे। और हाँ, मेरे को पता है ये हिंदी का लेवल इसमें ना मॉक में ईजी रहता है, Exam में मैंने जहाँ तक सुना है कि ये टफ होता है, फिर भी इसमें चलो थोड़े बहुत और काट लेना मेरे। क्वांट क्वांट में मेरे आए टेन पॉइंट समथिंग, पता नहीं क्वेश्चंस जो भी मैंने इसमें किए हैं ना जितने, उनमें बहुत टाइम लिया है मैंने जितने भी किए, तो टोटल ओवरऑल स्कोर मेरा इसमें एटी टू पॉइंट रहा। इससे पहले मैंने मेंस के दो और मॉक दिए हैं, ये थर्ड वाला था, उनके कंपैरिजन में इसमें ठीक। उसके बाद मैंने इसकी सीधा एनालिसिस भी कर ली, नेक्स्ट डे पे बात छोड़ दी नहीं कि कि नेक्स्ट डे करूँगी, अपना इसकी एनालिसिस भी कंप्लीट होगी। इतना कंप्लीट करने के बाद फिर मैं चली गई इवनिंग वॉक पे, और आज का इवनिंग व्यू कुछ ऐसा था, बहुत अच्छा था, पर इसमें इतना दिख नहीं रहा है इतना अच्छा, एक्चुअल में बहुत अच्छा था। बाद में ना ये क्वालिटी पता नहीं क्यों अपने आप कम हो जाती है। उसके बाद फिर मैंने थोड़ी देर बाद करंट अफेयर्स का पढ़ना शुरू कर दिया था। करंट अफेयर्स में मैंने जून मंथ की मंथली वाली पीडीएफ स्टार्ट किया है। जून मंथ के मैंने नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स और बैंकिंग एंड फाइनेंस अवेयरनेस के किए थे, जो कि साठ पेज तक थी उस पीडीएफ के, डेढ़ सौ पेज हैं उसमें, साठ पेज तक मैंने निपटा दिए थे। और बाकी मैंने अगस्त के लास्ट डे चार दिन के किए थे, उन चार दिन के मैंने क्विज़ लगाए थे, डेली वाले के क्विज़ लगा लिए थे। और अभी मैं बात कर लेती हूँ एक डाउट पे जो मेरे से पूछ रहे हैं कि reasoning का बता दो कि हम बेसिक से कैसे करें और क्वांट का बेसिक से बता दो। तो पहली बात तो मेरे अकॉर्डिंग तो भाई किसी टीचर की स्ट्रेटजी देखनी चाहिए, फिर भी तुम लोग बार बार पूछते रहते हो तो मैं बता देती हूँ। और पहली बात भाई सुनो सबकी, करो अपनी, जो तुम्हें अच्छा लगेगा वो कर लेना। बाद में मेरे को ये मत कहना कि ये कह दिया और हमें तो ये टीचर पसंद है, फलाना पसंद है। अभी मैं बता देती हूँ जो जो मेरा जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं उससे बता देती हूँ। तो पहले मैं रीजनिंग का बता देती हूँ। रीजनिंग मैंने तो करी थी स्टार्टिंग में बुक से, जो कि बहुत गलत है, बुक से सीधा डायरेक्ट कर लेना। रीजनिंग में मैंने ज़्यादातर कंसेप्ट बुक से खुद ही समझ लिए थे, जिसमें बहुत टाइम लगा था। और बाद में मैंने कोर्स परचेज़ किया था, बस मेरी पज़ल और सेटिंग अरेंजमेंट रह गई थी। और कोर्स परचेज़ करने के बाद ही मेरे को ट्रिक व्रिक पता लगी थी कि यहाँ ऐसे करना ईजी होता है, क्योंकि मेरे को पहले पता ही नहीं था कि इसमें कुछ टाइम का इशू है। ऐसे ही डायरेक्ट बुक ऑर्डर करके बुक में से करना शुरू कर दिया। तो अभी रीजनिंग में मैंने तीन चार टीचर फॉलो करे हुए हैं, मैं उस अकॉर्डिंग बता रही हूँ कि मेरे अकॉर्डिंग कौन सा टीचर बेस्ट है। पहले मैंने यूट्यूब से थोड़ी बहुत video देखी, सिलोगिज्म से बताती हूँ मैं, सिलोगिज्म से बेस्ट जो मैंने पहले टीचर का देखा था उनसे सीखा मैंने, फिर सेकंड वाले टीचर से देखा, उन्होंने और अच्छे से वो कंसेप्ट बताया। फिर मैंने थर्ड टीचर से देखा था, थर्ड टीचर ने सबसे बेस्ट अच्छे तरीके से बताया मेरे को, बेटर से बेटर बेटर से बेटर टीचर मिलते गए उसमें। अभी रीजनिंग मैंने कंप्लीट प्रीलिम्स लेवल तक की अड्डा पे जो शुभम श्रीवास्तव सर है मैंने वहाँ से करी थी। उसके बाद मैंने मेंस की art of reasoning YouTube channel से करी है सारी। और जो Study नीति पे मैम है और वो भी बहुत अच्छी रीजनिंग करवाती है, ये मेरी फ्रेंड ने भी बोला है मेरे को। बाकी अगर आपको रीजनिंग का परचेज़ करना होगा ना तो मेरे अकॉर्डिंग मैम का ले लेना। और क्वांट में वही क्वांट मैंने प्री तक का किया है नवनीत सर से, ये मैंने कोई यूट्यूब से नहीं किया था, सीधा मैंने डायरेक्ट कोर्स से ही किया था, मतलब पेड कोर्स से। प्री लेवल तक की मेरे को डी आई और जो ये सिंप्लीफिकेशन वगैरह रहता है ये आने लग गया था। और जो उन्होंने अर्थमेटिक कराया वो मेरे को अर्थमेटिक का बेस बेस तो पता ही लग गया था कि हाँ ये ऐसे होते हैं, इतने टाइप होते हैं, पर मेरे को अच्छे से अर्थमेटिक नहीं आया लास्ट ईयर तक भी। तो अभी इस साल मैंने हर्षल सर से जीरो टू इन्फिनिटी कंप्लीट किया, उसके बाद मेरे को अर्थमेटिक अच्छे से आने लगा प्री लेवल तक का तो। फिर मेरे अकॉर्डिंग अगर तुम्हें परचेज़ करना होगा क्वांट का तो हर्षल सर का ही करना, और अगर पूरा सब्सक्रिप्शन परचेज़ करना हो तो लर्निंग नीति ऐप का ही करना। मैंने हर्षल सर का लिया था क्वांट क्वांट का एक्सक्लूसिव बाईस सौ में, और अभी ना इनके कुछ ऑफर भी चल रहे थे, बहुत सस्ता मिल रहा है, तीन हज़ार पता नहीं बत्तीस सौ का शायद, अब ऑफर चेंज हो गया और अलग ऑफर आए हैं, मैंने रात देखे थे। पता क्या है, क्योंकि जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं ना उनका हम कोई पूरा लेते हैं, जैसे किसी का महापैक जो भी आते हैं उनमें ना बहुत से कोर्स होते हैं, इतने टीचर्स हैं ना, जो बिगनर होएगा ना वो पक्का कंफ्यूज होएगा। मैं पिछले साल पूरी कंफ्यूज थी कि किससे करूँ किससे करूँ, तुम्हारी समझ में ही नहीं आएगा। जो लर्निंग नीति है उसमें आराम से क्वांट हर्षल सर कराते हैं उससे करो, रीजनिंग मैम कराती है मैम से करो, और english के लिए भी वरुण सर हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। मैंने वरुण सर की दो तीन क्लासेस करी हैं, बड़ी हैं। अगर मेरे को पता होता वरुण सर के बारे में पहले तो मैं निमिषा मैम का परफेक्शन मेरे को लेना ही नहीं था, मैं वरुण सर का ही लेती। देखो अब मैंने पूरा बता दिया है रीजनिंग का और क्वांट का, आगे तुम्हारी मर्जी है। और क्वांट में मेरे को हर्षल सर ही लगते हैं सबसे बेस्ट, क्योंकि वो मेंस बहुत अच्छे से कराते हैं। टीचर सारे अच्छे होते हैं, वैसे एक होता है कि कोई टीचर बहुत ही अच्छा है। और हाँ, ये थी मेरी टू डू लिस्ट, मैंने पूरे दिन में इतना ही किया था, ग्यारह घंटे कुछ पढ़ाई करी थी आज।